Hello and welcome to Bitinning. साथ में मिलकर शुरू करते हैं जिंदगी की दूसरी इनिंग। अगर आपने किताब नहीं पढ़ी The Bitcoin Standard, आप इस इंडस्ट्री के अंदर सक्सेसफुल नहीं हो सकते। आप चाहो तो मैं आपको कहीं पे भी लिख के दे सकता हूँ। बहुत दिनों से सोच रहा था कि बहुत सारे लोग हैं क्यों नुकसान करते हैं Crypto के अंदर, क्योंकि उन्होंने बेसिक्स को नहीं समझा होता। और ये सबसे इंपॉर्टेंट किताब है। आप संदीप नैनवाल से लेके आप जितने भी लोग हैं, अगर उन्होंने इंडस्ट्री में कदम रखने के बाद जो पहला काम किया ना, जिसकी वजह से वो आज सक्सेसफुल है, उन्होंने इसके, इस किताब को पढ़ा है। शायद ही कोई ऐसा इंसान जो इस इंडस्ट्री में सक्सेसफुल है, शायद ही कोई ऐसा इंसान होगा जिसने किताब नहीं पढ़ी होगी। किताब Saifedean Ammous ने लिखी है। ये एक प्रोफेसर हैं लेबनीज अमेरिकन यूनिवर्सिटी में। अब तो खैर ये फुल टाइम में अपनी किताबें लिखते हैं, the Bitcoin Standard, the fiat standard, और इनके पास पीएचडी डिग्री भी है जो कि कोलंबिया यूनिवर्सिटी से है। Bitcoin मैक्सिमलिस्ट भी हैं और इनके काफी वोकल हैं, इनके पॉडकास्ट हैं, इनके इनके कोर्सेज हैं, और इनकी ये जो लिखी हुई किताब है ये बेस है, ये फंडामेंटल है। अगर आपको इस इंडस्ट्री में काम करना है, समझना है, उतरना है, इन्वेस्ट करना है, कुछ भी करना है, आप बिना इसके इस इंडस्ट्री में कदम रखना बहुत हानिकारक है। अब मैंने क्या करा, अगर आप देखो, आप लोगों के लिए इस किताब के जितने भी इंपॉर्टेंट चीजें उनको हाईलाइट कर लिया। दस चैप्टर है। सोच रहा था बहुत दिनों से कि यार बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इंग्लिश थोड़ा सा नहीं समझ पाते, अब हिंदी में किताब है नहीं, तो मैं ये सोच रहा था कि यार क्यों ना उन लोगों के लिए ना वीडियो बनाया जाए, chapter wise, chapter one, chapter two, chapter three, दस चैप्टर है, दस वीडियो बनाए जाए, और जो हर चैप्टर के अंदर जो हाईलाइट है वो बताया जाए डायरेक्ट किताब से, मतलब किताब हाथ में पढ़ के बताऊंगा। कई बार आप ये सोचते हो कि सर ये करने की जरूरत क्या है, इतनी मेहनत क्यों कर रहे हो, क्या इस, इससे मिलेगा। मुझे ऐसा लगता है सारे लोग इस वीडियो को तो नहीं देखेंगे, टाइम नहीं होता लोगों के पास, लेकिन जो भी जिसके अंदर भी सीखने की जिज्ञासा होगी, ललक होगी, कुछ करना चाहता है इस स्पेस के अंदर, वो मेरे ये सारी सीरीज को देखेगा, दस के दस वीडियो देखेगा, पूरी की पूरी Bitcoin Standard की जो किताब है उसको देखेगा। डिस्क्लेमर यहाँ पे ये है, किताब को अपने तरीके से मैं डिकोड कर रहा हूँ, बेस यही है, लाइंस यही है, अपने ओपिनियन होंगे, तो उन तो ये ये मत समझना कि जो चीज मैंने बोली वो शत प्रतिशत किताब में है, कुछ मेरी भी एनालिसिस होगी, लेकिन सारी की सारी इंस्पिरेशन ये लाइंस हैं, ये किताब है। पढ़ पढ़ के मैं आपके सामने पहले किताब में से हर चैप्टर, जैसे पेज नंबर वन पे जो लाइंस है वहां से आगे चलूंगा और आपको किताब लास्ट में समझ में आ जाएगी। रेडी है? <laughs> कमेंट करके जरूर बताइएगा एंड तक, और लाइक भी करेगा, वीडियो पसंद आ जाए तो शेयर करेगा अपने लोगों में, दोस्तों में, यारों में, परिवार में शेयर जरूर करिएगा। ठीक है, तो शुरू करते हैं चैप्टर वन, जो कि जिसका नाम है Money. सो बेसिकली यहाँ पे Saifedean Ammous ने बोला कि Bitcoin कुछ नहीं है, Bitcoin एक्चुअली में एक नई टेक्नोलॉजी है जो कि सर्व कर रही है Money के फंक्शंस को। तो Money के जो फंक्शंस हैं वो बेसिकली तीन होते हैं, जैसे कि medium of exchange, unit of account, store of value. इन तीन फंक्शन को ये पूरा करती है, ये इन तीनों फंक्शंस को ये परफॉर्म करती है बखूबी। Bitcoin एक नई टेक्नोलॉजी का नाम है, लेकिन Bitcoin पे आगे से बढ़ने से पहले, समझने से पहले Saifedean ये कहते हैं कि हिस्ट्री ऑफ Money और Money के फंक्शंस को जानना बहुत जरूरी है। Saifedean ये कहते हैं कि अ, अपनी किताब में कि पहले जमाने में सबसे जो बेसिक तरीका था ट्रेड करने का वो Barter System था। मेरे पास एप्पल है, आपके पास बनाना है, मैंने आपको एप्पल दिया, आपने मुझे बनाना दिया, ट्रेड हो गया। लेकिन ये पॉसिबल था एक छोटे से कबीले के अंदर, एक जब सब आपस में एक दूसरे को लोग जानते थे तो कन्विंस कर लिया करते थे। 30-40 लोग आपस में एक आइलैंड के ऊपर 50 लोगों के बीच में तो पॉसिबल था। लेकिन जब इकोनॉमीज बड़ी हुई, जब लोग बहुत हुए, जब डिफरेंट डिफरेंट आइलैंड में लोग लोग थे, तो कितनों के पास आप जाके आप इसी मॉडल के ऊपर, Barter System के ऊपर आप क्या आज जो हम इकोनॉमीज देख रहे हैं क्या ये प्रॉस्पर हो पाती? Barter System के अंदर बेसिकली चैलेंजेस थे और सबसे बड़े जो तीन चैलेंजेस थे उसमें था कोइंसिडेंस इन स्केल्स। बेसिकली अगर मेरे पास जूते हैं, आपके पास घर है, मैं कितने जोड़े जूते आपको दूं कि आप मुझे अपना घर दे दो, है ना? 500 जोड़ी जूते का आप करोगे क्या? तो ये एक कोइंसिडेंस स्केल जो कि इशू था। दूसरा, एक पेरिशेबल आइटम को दूसरी नॉन पेरिशेबल आइटम से आप कैसे पॉसिबल था कि आप ट्रेड कर सको। जैसे अगर कार को एप्पल से एक्सचेंज करना है, मेरे पास एप्पल्स हैं, मैं एप्पल का बाग है मेरे पास, आपके पास गाड़ी है, तो मैं जब तक 100 कार्टन एप्पल इकट्ठा करके आपके पास लेके जाऊंगा उसमें से 50 कार्टन एप्पल तो खराब हो जाएंगे। तो पेरिशेबल आइटम को नॉन पेरिशेबल आइटम से कैसे करें, इसको इसको कहते थे lack of coincidence in time frames. तीसरा जो था कि lack of coincidence of locations, बताया प्रॉब्लम कि किस तरीके से एक घर अगर बैंगलोर में, एक दिल्ली में, कैसे दो घरों को आपस में आप एक्सचेंज कर सकते हो। दिल्ली वाले घर को बैंगलोर कैसे ले जाओगे, बैंगलोर वाले को दिल्ली कैसे लेके आओगे, ये एक प्रॉब्लम थी। और चौथी थी कि यार मेरे पास एप्पल है, आपके पास बनाना है, मैंने कहा मुझे बनाना दे दो, आपने कहा मुझे एप्पल चाहिए नहीं, ठीक है, तो कैसे होगा जब उसको सामने वाले को वो चीज ही नहीं चाहिए जो मेरे पास है, ठीक है। तो इसको problem of coincidence of wants कहते थे। ये तीन चार प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से Barter System के अंदर इशू था। तो बेसिकली इन प्रॉब्लम्स की वजह से जरूरत महसूस हुई मीडियम ऑफ एक्सचेंज की। अब मीडियम ऑफ एक्सचेंज होता क्या है? मीडियम ऑफ एक्सचेंज का मैं क्लासिक एग्जांपल देता हूँ, इसी किताब के अंदर लिखा है कि सपोज करिए कि मेरे पास एप्पल है, आपके पास बनाना है। मैंने कहा भाई साहब मुझे बनाना दे दीजिए। आपने कहा नहीं नहीं मुझे एप्पल चाहिए ही नहीं। तो मैंने कहा आपको क्या चाहिए? तो उसने बोला मुझे मुझे राइस चाहिए। मैंने कहा अच्छा वेट करिए। मैं गया मार्केट में, मैंने राकेश से बोला राकेश मुझे यार एप्पल ले ले और राइस दे दे। उसने बोला ठीक है यार। उसको एप्पल चाहिए थे, मैंने एप्पल दिए, राइस लिए, राइस लेके मैं आया और मैंने आपको दे दिया और आपसे बनाना ले लिया। इस पूरे केस में अगर आप देखो किस चीज ने मुझे हेल्प करी अ, अपनी चीज पाने के लिए, वो थी राइस। तो राइस मीडियम ऑफ एक्सचेंज है।
अब सोचो मुझे हर बार ऐसे ही एनकाउंटर करना पड़े, ऐसी कोई चीज ढूंढ के लानी पड़ी जो कि मीडियम ऑफ एक्सचेंज बने, कितना डिफिकल्ट है, ठीक है। और ऐसे हर इंसान को करना पड़े तो क्या इकोनॉमी स्केल हो पाती? तो इसका मतलब ये था कि हमें एक कॉमन मीडियम ऑफ एक्सचेंज चाहिए थी जो कि ज्यादातर लोगों को जो है वो एक्सेप्टेबल थे, राइट। तो मीडियम ऑफ एक्सचेंज कुछ भी हो सकती थी, दो लोगों के बीच में हर आदमी के लिए अपनी जो चीज उसको चीज बाय करके दे दे वो मीडियम ऑफ एक्सचेंज होती थी, राइट। और मीडियम ऑफ एक्सचेंज इसीलिए फील हुआ कि यार ज्यादातर लोगों को जो एक चीज एक्सेप्टेड हो as a medium of exchange, वो मीडियम ऑफ एक्सचेंज जो है वो पॉ-, वो पॉपुलर रही होगी, राइट। तो यही कारण है कि, अ, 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 यही कारण है कि आप, आप ये अगर देखो कि जो फॉर्म ऑफ Money है, राइट, उस, वो परफेक्ट Money जिसे कहते हैं, राइट, वो हमेशा वो रही होगी कि जो मीडियम ऑफ एक्सचेंज का फंक्शन रोल प्ले कर रही है और जो मीडियम ऑफ एक्सचेंज ज्यादातर लोगों को एक्सेप्टेबल है, राइट। जैसे कि अगर मैं पुराने जमाने में देखूं, गोल्ड, गोल्ड ज्यादातर लोगों को एक्सेप्टेबल था, सिल्वर ज्यादातर लोगों को एक्सेप्टेबल था। तो ये जो था ये, अ, अ, मीडियम ऑफ एक्सचेंज, अ, का फंक्शन था कि आपको फैसिलिटेट करती थी बाय, अ, एक्सचेंज करने के लिए गुड्स को आप एक्सचेंज कर सकते थे, और दूसरा जो ज्यादातर लोगों को एक्सेप्टेबल थी, ठीक है। सो बेसिकली क्या है कि Money के तीन फंक्शंस जो हैं वो जैसे कि medium of exchange, unit of account, store of value. तो जो Money को स्पेशल बनाती है वो दो तीन प्रॉपर्टीज में से एक प्रॉपर्टी और यहाँ पे बताई कि बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो ये कि Money शुड बी डिविजिबल। मतलब वो, वो Money बड़ी पॉपुलर रही होगी जिसकी डिविजिबिलिटी बड़ी हाई होगी, जो छोटे तो छोटे छोटे पीसेस में ब्रेक हो जाए और उसको जब इकट्ठा करें तो बड़े बड़े पीसों में इकट्ठा हो जाए। और जो Money जिसको, अ, जो saleable across time across space थी, सो बेसिकली जिसको आप कैरी कर सको एक जगह से दूसरी जगह, राइट। तो, अ, जैसे कि आप गोल्ड है या, या कॉइन्स हैं जिनको आप एक जगह से दूसरी जगह पे कैरी कर सको। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट जो फंक्शन बत-, बताया, जो प्रॉपर्टी बताई Money की, तो पहली मीडियम एक्सचेंज, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट बताई वो थी कि Money हमेशा से वो सबसे पॉपुलर रही होगी या सबसे प्रोमिनेंट रही होगी जो कि अपनी वैल्यू को होल्ड कर सके फ्यूचर में, तो जो कि अच्छी स्टोर ऑफ वैल्यू, अ, रही हो, राइट। तो अच्छी स्टोर ऑफ वैल्यू का मतलब ये है कि सपोज करो कि मैंने कोई वो पर्टिकुलर Money अगर बहुत लंबे समय के लिए, 5 साल के लिए अगर होल्ड करके रखी तो उसकी वैल्यू, अ, गिरी, गिरे ना, इनफैक्ट उसकी वैल्यू वो अपनी होल्ड करके रखे, राइट। सो बेसिकली होल्ड करके कैसे रखे? होल्ड करके इसलिए रखे कि सपोज करो कि अगर मैंने वो चीज होल्ड करके रखी तो उसकी सप्लाई पीछे से इतनी ना बढ़ गई हो कि उसकी वैल्यू कम हो गई हो, राइट। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो कि जितनी भी, अ, फॉर्म ऑफ Money हमने पास्ट में, आप देखो ना कि मीडियम ऑफ एक्सचेंज और Money के तौर पे लोगों ने पुराने जमाने में copper, seashell, large stone, salt, cattle, paper, alcohol, cigarette, ये सब यहाँ एग्जाम्पल दिए हैं कि पुराने जमाने में अलग-अलग चीजों से लोगों ने ट्राई करी, अटेम्प्ट करी, उसको as a medium of exchange, as a store of value लोगों ने देखा। लेकिन पॉपुलर जो रही, जो बहुत समय तक एंड तक चली, वो वही चली कि जिसके जो अपनी वैल्यू को होल्ड कर सके लंबे समय तक। और बेसिकली इसीलिए यहाँ पे एक एग्जांपल दिया कि दो दो फॉर्म ऑफ Money हिस्ट्री ने बताई। एक Money जो थी वो थी इजी Money और एक Money थी हार्ड Money. अब दोनों में डिफरेंस क्या है? इजी Money वो है जो इजीली प्रोड्यूस हो सके, हार्ड Money वो है जो जिसको प्रोड्यूस करना बहुत ही हार्ड हो। इसको भी आगे जांचने के लिए उन्होंने पैरामीटर यहाँ पे किताब में लिखा है stock to flow ratio. Stock to flow ratio का मतलब है कि स्टॉक का क्या मतलब है? स्टॉक का मतलब है which is its existing supply, तो जिसकी स्टॉक का मतलब है कि अ, अगर आपको किसी भी Money की हार्डनेस को समझना है तो उसको स्टॉक टू फ्लो रेशियो के ऊपर जांचना है। तो स्टॉक का मतलब है कि आपकी जितनी भी उस Money की सप्लाई ऑलरेडी एग्जिस्टेंस में है और जो जितनी डिस्ट्रॉय हो चुकी है या कंज्यूम हो चुकी है, ठीक है। और फ्लो क्या है कि जो एक्स्ट्रा प्रोडक्शन मार्केट में आनी है अ, अगले कुछ सालों तक या एक टाइम फ्रेम के अंदर फ्यूचर में कितनी सप्लाई आनी है और कितनी सप्लाई ऑलरेडी आ चुकी है और डिस्ट्रॉय हो चुकी है, ठीक है। जो तो जो रेशियो है अ, इन दो चीजों का, स्टॉक का जो सप्लाई आ चुकी है मार्केट में और फ्लो का जो सप्लाई फ्यूचर में आनी है, तो स्टॉक टू फ्लो रेशियो अगर किसी पर्टिकुलर फॉर्म ऑफ Money का या एसेट का हाई है तो इसका मतलब है जो that particular form of money is very hard, और अगर उसका स्टॉक टू फ्लो रेशियो अगर लो है तो इसका मतलब ये है कि वो जो पर्टिकुलर फॉर्म ऑफ Money है वो इजी Money है, जिसको प्रोड्यूस करना इजी है, ठीक है। तो ये एक बहुत ही अ, बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे जांच बताई, बहुत ही इसके ऊपर अगर आप देखो काफी सारे अगर एसेट्स को अगर आप अ, इस मापदंड के ऊपर अगर आप इवेल्युएट करोगे तो आपको अपने आंसर खुद मिल जाएंगे कि कौन सी वो एसेट्स हैं जिनकी सप्लाई जो है फ्यूचर में अ, कम होती चली जाएगी या या जिनकी सप्लाई को प्रोड्यूस करना बहुत हार्ड है फ्यूचर में, और कौन सी वो ऐसी मनीज हैं, कौन से वो ऐसे एसेट्स हैं जिनकी सप्लाई फ्यूचर में बढ़ती चली जा रही है या जिनकी सप्लाई प्रोड्यूस करना जो है वो बहुत आसान है। तो कोई भी ऐसी ऐसी फॉर्म ऑफ Money जिसकी सप्लाई फ्यूचर में बहुत आसानी से और इजीली प्रोड्यूस होती चली जाएगी, उस वो ऑब्वियसली इजी Money है। और वो Money जिसकी जिसकी सप्लाई फ्यूचर में अ, बहुत हार्ड है या स्लो है या जिसको प्रोड्यूस करना बहुत मुश्किल है जिसकी सप्लाई को, वो obviously hardest form of money होती चली जाएगी, ठीक है।
तो इजी Money और हार्ड Money को आपने के, के मने आपने कॉन्सेप्ट को समझा, और इस कॉन्सेप्ट को समझना बहुत जरूरी है क्योंकि जो इजी Money है वो अपनी जो वैल्यू है उसको रिटेन नहीं कर पाएगी over the period of time, लेकिन जो हार्ड Money है वो अपनी वैल्यू को over the period of time retain कर पाएगी, राइट। तो ये स्टॉक टू फ्लो रेशियो यहाँ पे बहुत, बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है ये कॉन्सेप्ट था। और उसके बाद यहाँ पे ये भी, यहाँ पे ये भी बोला गया कि स्टॉक टू फ्लो रेशियो के अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जो है कि, कि जो Money है, राइट, जो, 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 जो वो पर्टिकुलर Money है, वो पर्टिकुलर मॉनेटरी जो मीडियम है, बहुत सारे लोगों को वो एक्सेप्टेबल होना चाहिए, ठीक है। तो ये बहुत जरूरी चीज है। तो जैसे कि सपोज यहाँ पे एक एग्जांपल दिया कि फेसबुक हो गया, उस फेसबुक जैसे कई नेटवर्क आए, फेसबुक को कॉपी करने की कोशिश करी, लेकिन क्या फेसबुक को लोगों ने छोड़ के उन नेटवर्क्स को एक्सेप्ट किया? नहीं किया, क्योंकि जो फेसबुक था, फेसबुक जैसे कई आइडेंटिकल नेटवर्क आए, लेकिन लोगों ने फेसबुक के अलावा उनको यूज नहीं किया। तो ऐसे ही अगर आप ईमेल को देखो तो ईमेल जो है वो I I M A P slash P O P three protocol को यूज करता है रिसीविंग ईमेल, ईमेल के लिए, और एस एम टी पी को यूज करता है फॉर सेंडिंग it. ऐसे कई प्रोटोकॉल आए ईमेल की सर्विसेज को भेजने के लिए और रिसीव करने के लिए, लेकिन लोगों ने I M A P slash P O P three और एस एम टी पी को ही यूज किया। तो इसका मतलब क्या है कि डिस्पाइट द फैक्ट कि कई ऐसी आइडेंटिकल क्लेम्स आने के बाद भी जिसको ज्यादातर लोग जिसको एक्सेप्ट करेंगे वो particular form of money will be most prevalent, ठीक है। इसीलिए अब जो तीसरा जो फंक्शन है, तो आपने एक चीज समझ ली मीडियम ऑफ एक्सचेंज क्या होता है, आपने दूसरा समझ लिया स्टोर ऑफ वैल्यू जिसमें इजी Money और हार्ड Money का कॉन्सेप्ट बताया, और Money का जो सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन है कि वो अपनी वैल्यू को रिटेन कर सके, अपनी वैल्यू को होल्ड कर सके over the period of time. और इसमें ये बताया कि कौन, ये कैसे डिसाइड होता है, ये कि वो Money इजी Money है हार्ड Money है। अब ये कैसे डिसाइड होता है कि स्टॉक टू फ्लो रेशियो क्या है। तो स्टॉक टू फ्लो रेशियो में जितना stock to flow ratio high होगा वो उतनी हार्ड Money है, जितना लो होगा वो उतनी इजी Money है। और उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर बताया वो बताया यूनिट ऑफ अकाउंट। ये तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन है Money का। तो in an economy with no recognised medium of exchange, each good will have to be priced in terms of each other, um, each other, uh, each other. तो बेसिकली यहाँ पे ये बताया कि यूनिट ऑफ अकाउंट वो है कि अगर यूनिट ऑफ अकाउंट ही नहीं होता तो आप किस तरीके से चीज प्राइसेस को you know उनकी वैल्यू को एक्सप्रेस करते। सपोज एक पेन है तो ये दस रुपए का है, अब ये मोबाइल फोन है, राइट, तो ये इस, इसकी वैल्यू चालीस हजार है। ऐसी एप्पल्स हैं, ऐसी वेजिटेबल्स हैं, और गाड़ी है, पेट्रोल है, डीजल है, हर चीज की एक एक पर्टिकुलर वैल्यू असाइंड की है, जैसे आईएनआर के अंदर। सपोज करिए अगर ये अगर अगर ये Money अगर हम Money का अगर ये फंक्शन, अगर Money एग्जिस्ट ही नहीं करती और अगर हम हमें हर चीज को अलग-अलग तरीके से वैल्यू करना पड़ता, सपोज कि मेरे को अगर मोबाइल को वैल्यू करना पड़ता और मैं आप एप्पल को प्रोड्यूस करते हो और मेरे पास मोबाइल फोन है, तो आप मुझे इस मोबाइल फोन को एप्पल्स में मुझे कैलकुलेट करना पड़ता कि कितने एप्पल में, में ये मोबाइल फोन मिलेगा। कोई कोई चावल उगाता है तो कितने बोरी चावल में ये एप्पल ये मोबाइल फोन मिलेगा। तो हर आदमी के साथ अलग-अलग प्राइसेस पे इसको वैल्यू करना पड़ता है। तो यूनिट ऑफ अकाउंट का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ये रोल है कि आप हर चीज को वो जो है एक वैल्यू असाइन कर सकते हैं उस पर्टिकुलर Money के अंदर। तो सपोज किसी जमाने में वो गोल्ड के अंदर होता था, किसी जमाने में सिल्वर होता था कि इतनी अशर्फियां या इतने चांदी के सिक्कों में ये चीज मिलेगी, और आज की डेट में अगर आप देखो तो वो फियाट करेंसी के अंदर चीजें वैल्यू होती हैं। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्म ऑफ Money बताया। इससे क्या हुआ कि यूनिट ऑफ अकाउंट करने से क्या हुआ कि चीजें अब आप आसानी से वैल्यू कर सकते हो। तो अब कोई कोई प्रोड्यूसर है, उसे मास स्केल पे कोई चीज प्रोड्यूस करनी है, तो उसको पता है कि उसके बायर्स दुनिया भर में उस पर्टिकुलर वैल्यू के अंदर उनके लिए भी समझना आसान है और उनको वो वो वैल्यू को देना आसान है। वरना एक प्रोड्यूसर के लिए कितना डिफिकल्ट होता कि वो लाखों करोड़ों लोगों के लिए अगर वो प्रोडक्ट बना रहा होता तो लाखों करोड़ों लोगों के लिए वो अलग-अलग उनकी वैल्यू के अंदर, उनकी चीजों के अंदर उस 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 प्रोडक्ट को डिफाइन कर रहा होता कि इतने एप्पल, इतने राइस, इतना ये कैसे पॉसिबल था। तो इकोनॉमीज ग्रो नहीं हो पाती और कोई इंसेंटिव भी नहीं होता प्रोड्यूसर के पास चीजों को बनाने का, क्योंकि उसको पता है उसके पास मार्केट ही नहीं है। वो मार्केट के अंदर कर, आज एप्पल के पत को पता है कि उसका फोन जो है पूरी दुनिया में डिस्ट्रीब्यूट हो सकता है और उसको वैल्यू वो वहां की लोकल करेंसी में कर सकता है और वहां से उसको रेवेन्यू जनरेट हो सकता है। तो ये सिमिलरली उसके पास इंसेंटिव है। अगर उसको ये पता लगता कि किसी चीज को वैल्यू वो एक पर्टिकुलर डिनोमिनेशन में, यूनिट ऑफ अकाउंट में कर ही नहीं सकता, तो उसके पास इंसेंटिव ही नहीं होता इतने बड़े स्केल पे प्रोड्यूस करने का। आज जो इकोनॉमीज यहाँ तक बन पाई, इतनी बड़ी इकोनॉमीज हो पाई, वो इसीलिए हो पाई क्योंकि हमारे पास Money है। Money एक टेक्नोलॉजी जो कि तीन फंक्शन करती है, जो कि medium of exchange, store of value और यूनिट ऑफ अकाउंट, जिसकी वजह से हम चीजों को कॉमन वैल्यू में वैल्यू असाइन कर सकते हैं। तो ये तीन फंक्शन जो है ये सबसे इंपॉर्टेंट बताए गए। ये चैप्टर वन था। चैप्टर वन, वन के अंदर Money को डिस्कस किया गया, What is Money, Money के फंक्शन तीन और तीन उसके अंदर you know barter system के क्या इश्यूज थे, और उसके बाद Money के कैरेक्टरिस्टिक्स बताए, store of value, easy money, hard money, stock to flow ratio और यूनिट ऑफ अकाउंट। ये पहला चैप्टर था। I am sure कि अगर आपको ये पहला चैप्टर पसंद आया होगा तो अब आप ये भी समझना चाहेंगे कि दूसरे चैप्टर में क्या है। दूसरे चैप्टर में हम कवर करेंगे प्रिमिटिव Money के, के इस पुराने जमाने में हिस्टोरिकल फॉर्म ऑफ Money कौन-कौन सी थी, क्या उनकी लाइफ साइकिल था, Bitcoin के आसपास you know इसमें ये भी लिखा है कि जो सबसे ज़्यादा रिजेंबल करती थी Bitcoin को के, की तरह, वो कौन सी फॉर्म ऑफ Money थी। इसके अंदर ये भी बताया गया है क्यों जो डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ Money वो सरवाइव नहीं कर पाई और कौन-कौन से रीजन्स में कौन-कौन सी Money आई। बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है प्रिमिटिव Money. तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, अगर आपको ये series आपको पूरी देखनी है, एक्साइटेड अगर आप हो तो कमेंट करेगा, लाइक करेगा। और I am I am really excited because मैं जानता हूँ कि जिन्होंने ये किताब नहीं पढ़ी होंगी एटलीस्ट अब वो ये पूरा वीडियो जब देख लेंगे, पूरी series देख लेंगे, तो बहुत ही उनको पूरी एक किताब समझ में आ जाएगी। अगर वीडियो पसंद आए प्लीज यार लाइक जरूर करेगा मेरी मोटिवेशन के लिए, एंड कमेंट जरूर करेगा और अपने आपस में चीजों को शेयर करेगा इस वीडियो को, और Twitter पे जरूर जाके बताइएगा। With this thought, thank you very much.